आप देख रहे हैं समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया में sai_news.
नमस्कार दोस्तों, समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया की sai_news में एक बार फिर आपका स्वागत है। वैसे तो सभी जानते हैं कि सिवनी जिले में गली गली शराब बिक रही है और आज परोक्ष तौर पर यह साबित होता हुआ भी दिख रहा है। फिलहाल हम आपको यहाँ दिखा रहे हैं, ये एक्साइज का वेयर हाउस है सिवनी शहर का, विदेशी मद्य भंडागार जिला सिवनी। समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया की sai_news के लिए अखिलेश दुबे की रिपोर्ट। दरअसल जिले के आबकारी विभाग में पदस्थ सहायक आयुक्त और उनके सहायक रिश्वत लेते हुए पकड़ाए हैं। सहायक आबकारी आयुक्त, सहायक आयुक्त आबकारी शैलेश कुमार जैन और सहायक जिला आबकारी अधिकारी पवन कुमार झारिया को रिश्वत लेते लोकायुक्त पुलिस के द्वारा रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। घटनास्थल विदेशी मद्य भंडागार सिवनी का बताया जा रहा है और आवेदक खैरा पलारी तिगड्डा स्थित निवासी स्वर्गीय बसंत लाल साहू के पुत्र 57 साल के राकेश कुमार साहू हैं। इनसे 5 लाख रुपए की रिश्वत, ये आपको जो दिख रहे थे, ये जो चश्मे वाले सज्जन बैठे हुए हैं, इनके पीछे टोपी लगाकर सहायक आबकारी अधिकारी बैठे हुए हैं श्री झारिया, उनके द्वारा 5 लाख रुपए की रिश्वत जिले में पदस्थ सहायक आयुक्त आबकारी शैलेश जैन के कहने पर मांगी गई बताई जा रही है। <clears throat> 3 syndicate group के 9 दुकानों का संचालन राकेश कुमार साहू करते हैं। इसके सुचारू संचालन के लिए अवैध मासिक रिश्वत 5 लाख रुपए की राशि शैलेश कुमार जैन के द्वारा मांगी गई थी। ये देखिए कार्रवाई यहाँ पर जारी है और ये जो मुंह छुपाए हुए दिख रहे हैं, पीछे आपको दिख रहे होंगे टोपी लगाए, ये हैं सहायक आबकारी अधिकारी यहाँ पर बैठे हुए पवन कुमार झारिया। इन्होंने ये देखिए, ये जो हैं ये बैठे दिख रहे हैं, ये ठेकेदार हैं जिनके द्वारा शिकायत की गई है। आपको दिख रहे हैं ये ठेकेदार राकेश कुमार साहू और हमने आपको दिखाया पवन कुमार झारिया सहायक आबकारी अधिकारी। 5 लाख की रिश्वत मांगी गई थी, 3,50,000 रुपए की रिश्वत ये राकेश कुमार साहू जो दिख रहे हैं दाएं हाथ तरफ, इनके द्वारा दी गई और वो जो पवन कुमार झारिया बैठे हैं उनके द्वारा रिश्वत ली गई। ये पूरा लेन देन सहायक आयुक्त आबकारी शैलेश जैन के कहने पर हुआ।
इस संबंध में लगातार ही लगभग 1-1.5 दशक से सिवनी उड़ता सिवनी बन चुका है। सिवनी में गली गली शराब बिक रही है। देखिए, ये हैं सहायक आबकारी अधिकारी पवन कुमार झारिया, जिनके द्वारा रिश्वत ली गई है। वहीं कलेक्टर कार्यालय के सूत्रों ने समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया को ये जानकारी भी दी कि सहायक आयुक्त आबकारी शैलेश जैन यहाँ उपस्थित नहीं थे, वे कलेक्टर कार्यालय की किसी बैठक में उपस्थित थे। ये जानकारी सूत्रों के हवाले से समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया के पास पहुंची है। जब चूंकि ये लोकायुक्त की कार्रवाई है, लोकायुक्त किस तरह की कार्रवाई करता है इस बारे में लोकायुक्त की ही बता सकते हैं, पर ये एक बहुत बड़ी बात है। प्रश्न अभी भी यही खड़ा हुआ है कि 5 लाख रुपए की राशि किस काम के एवज में मांगी जा रही थी। आबकारी विभाग के सूत्रों का कहना है कि गली गली शराब बेचने के अघोषित परमिट, आप अगर देखेंगे तो आबकारी विभाग के द्वारा जब भी छापेमारी की जाती है तो देशी लहान नष्ट किया जाता है, देशी लहान जब्त किया जाता है। अंग्रेजी शराब, महंगी अंग्रेजी शराब आबकारी विभाग के द्वारा शायद ही कभी जब्त की गई हो। देर रात आबकारी विभाग शराब दुकानों के खोलने का समय निर्धारित किया गया है, पर देर रात शराब दुकानें खुलती हैं। अगर जिले के अधिकारी चाहें तो शराब की दुकान को खटखटा कर, अगर 2 बजे रात को भी अगर आप दुकान खटखटाते हैं तो आपको शराब वहां से मिल सकती है। मुख्यमंत्री जी अब तो मानेंगे कि सिवनी में अवैध रूप से शराब बिक रही है। क्या कहना है डीएसपी लोकायुक्त का, हम सुनाते हैं।
क्या कार्रवाई की गई है? फिलहाल कौन व्यक्ति है, किसके द्वारा ये पूरा मांग की गई थी? जी।
हमारे आवेदक है राकेश कुमार साहू, ये पलारी के निवासी हैं, ये शराब के ठेकेदार हैं। इनकी यहाँ Seoni ज़िले में 9 दुकानें चलती है। शराब दुकानों के संचालन के लिए अवैध रूप से यहाँ पदस्थ हैं सहायक आयुक्त श्री शैलेश जैन, सहायक आयुक्त आबकारी श्री शैलेश जैन। इनके द्वारा 5 लाख रुपए की मांग की गई थी। आज हमने शैलेश जैन के कहने पर सहायक जिला आबकारी अधिकारी है पवन झारिया, इनको 3.5 लाख रुपए लेते हुए पकड़ा है। दोनों के विरुद्ध कार्रवाई जारी है।
सर, किस एवज में मांगी गई थी सर?
रिश्वत कौन ले रहा था सर?
एवज किस एवज में रिश्वत मांगी जा रही थी?
जी। ये दुकानों के संचालन के में अवैध रूप से मांग रहे थे।
रिश्वत कौन ले रहा था? असिस्टेंट कमिश्नर या फिर सहायक आबकारी अधिकारी?
असिस्टेंट कमिश्नर के कहने पर सहायक सहायक जिला आपको आपको ले दी
पवन झारिया ले रहे थे जी, उनके।
तो उन्होंने बताया अवैध क्या करना चाह रहे थे वो?
है।
जी, शिकायतकर्ता ने ये बात कही, क्या बताई आपको कि अवैध क्या करना चाह रहा था शिकायतकर्ता, जिसके एवज में ये रिश्वत?
ये तो हमारे विवेचना का विषय है। इस
शुभ नाम क्या लिखते हैं सर?
DSP Dilip Chharwade.
Thank you.
अवैध।
तो ये थे दिलीप झरवड़े, डीएसपी लोकायुक्त, उनके द्वारा पूरा मामला बताया गया। उनसे जब ये बात पूछी गई कि किस काम के लिए, किस अवैध काम के लिए 5 लाख रुपए की राशि मांगी गई, तो उन्होंने कहा अन्वेषण का विषय है। यहाँ आबकारी विभाग के कर्मचारियों और ठेकेदार के यहाँ पर कारिंदे दिख रहे हैं। शराब यहाँ से जा रही है शराब दुकानों में, यह भंडार गृह यहाँ पर है। यहाँ जो चर्चा चल रही थी, ये चर्चाओं के अनुसार जिले में गली गली शराब बेचने की एवज में ही रिश्वत मांगी जा रही थी। वहीं ये बात भी फिजा में तैर रही है कि किसी शराब ठेकेदार के द्वारा जिले में एक अधिकार बनाने के लिए आबकारी विभाग के जरिए अपने पहुंच का उपयोग करते हुए ठेकेदारों पर दबाव बनाया जा रहा है। ये बात भी यहाँ पर चर्चाओं में है। चर्चाएं तो इस तरीके की भी पूरे शहर में चल रही है कि इस कार्रवाई के बाद मुख्यमंत्री जी आपको इस बात का ये प्रमाण है कि गली गली शराब बेचने का अघोषित परमिट जारी करने के लिए रिश्वत मांगी गई है। किसी अन्य जिले के आबकारी महकमे या किसी अन्य जिले के थर्ड एजेंसी से, तीसरी एजेंसी से अगर इसकी जांच कराई जाए तो जिले के हर गली में शराब बिकती पाई जाए तो किसी को आश्चर्य नहीं होना चाहिए। समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया की sai_news के लिए अखिलेश दुबे की रिपोर्ट। इस तरीके की कार्रवाई सिवनी में पहली बार हुई है। हम फिलहाल आपसे इजाज़त लेना चाहेंगे, फिर हाजिर होंगे। जय हिंद।